दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको प्लेन का बोर्डिंग पास कैसे निकालते हैं वो बताने वाला हूँ। आपने पिछले वीडियो में देखा था कि आ, मैंने ब्लॉग डाला हुआ है, वहाँ पर मैंने बताया है कि आप प्लेन में फ़र्स्ट टाइम अगर आप यात्रा कर रहे हो तो किन किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है और कैसे आपको जाना है। पूरा मैंने ब्लॉग बना रखा है। अगर आपने अभी तक उस ब्लॉग को नहीं देखा है तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा और आई बटन पे भी लिंक डाल दूंगा, आप वहां पर जाके देख सकते हो उस वीडियो को, आपको सारा कुछ समझ आ जाएगा। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि फ़्लाइट में चढ़ने से पहले वेब चेकिंग कैसे करते हैं। वेब चेकिंग क्या होता है, वेब चेकिंग और बोर्डिंग पास निकालना, सारा कुछ मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ये चीज़ें करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आप फ्लाइट में नहीं जा पाओगे फर्स्ट टाइम अगर आप जा रहे हो। कभी भी हर बार अगर जाना होता है तो वेब चेकिंग करना ज़रूरी होता है। अगर आप यही वेब चेकिंग एयरपोर्ट पे कराओगे तो आपको उसके दो सौ रुपये देने पड़ते हैं, लेकिन मैं आपको इस वीडियो में फ्री में वेब चेकिंग करके दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर क्या करना है आपको, तो देखिए वेब चेकिंग मतलब बोर्डिंग पास निकालना, तो ये आपको कैसे निकालना है सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर और आपको बताते हैं कि वेब चेकिंग कैसे करते हैं। तो दोस्तों, फ़्लाइट का वेब चेकिंग करने के लिए आपको आ जाना है आपके फ़ोन के ब्राउज़र में और यहाँ पर जिस भी एयरलाइंस की आपकी टिकट है यहाँ पर वो एयरलाइंस का नाम और बोर्डिंग पास लिखना है। जैसे आप लिखोगे, सर्च करोगे तो कुछ देखिए मेरा स्पाइस जेट का है तो मैंने यहाँ पर स्पाइस जेट बोर्डिंग पास लिखा है। फर्स्ट वेबसाइट यहाँ पर खुल के आएगी स्पाइस जेट की, यहाँ पर हमें क्लिक करना है। तो देखिए जैसे हम यहाँ पर क्लिक किए स्पाइस जेट की जो है वेबसाइट खुल के आ गई है। यहाँ पर हमें कुछ ऑप्शन दिए गए हैं जैसे कि email ID, using last name, तो यहाँ पर और पीएनआर नंबर। यहाँ पर मैं क्या करूँगा तो पहले अपना पीएनआर नंबर और अपने लास्ट नेम से लॉगिन करूँगा। आप ईमेल आईडी से भी कर सकते हो अगर आपने बुकिंग करते वक्त ईमेल आईडी डाला हुआ है तो। तो देखिए यहाँ पर जो है मैं अपना लास्ट नेम और यहाँ पर मैं अपना जो है टिकट का पीएनआर नंबर डालूंगा। तो अब आपके पास ये है कि पीएनआर नंबर आपको कहाँ से मिलेगा, तो चलिए यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। जो आपकी टिकट होगी उस टिकट पे आपका पीएनआर नंबर लिखा हुआ होगा। तो देखिए ये है हमारी टिकट और यहाँ पर हमारा पीएनआर नंबर लिखा हुआ है। अब यहाँ पर ये पीएनआर नंबर हम यहाँ से कॉपी करके और वहाँ पर जाके पेस्ट करेंगे। यहाँ पर आप वैसे लिख सक मैनुअली भी लिख सकते हो। तो यहाँ पर मैंने पीएनआर नंबर कॉपी कर लिया और यहाँ पर हमें पेस्ट करना है और सिंपली हमें यहाँ पर दोबारा से लॉगिन करना है। तो देखिए यहाँ पर जो है मैं अपना पीएनआर नंबर डाल लेता हूँ, यहाँ पर मैं अपना लास्ट नेम डाल लेता हूँ और उसके बाद हम करते हैं यहाँ पर लॉगिन। तो देखिए यहाँ पर मैंने दोनों चीज़ें डाल ली है अच्छे से, आपको अच्छे से देख के डाल लेनी है। और यहाँ पर जैसे आप क्लिक करोगे लॉगिन पर तो आपके पास कुछ इस तरह से जो है आपकी टिकट की पूरी डिटेल आ जाएगी। तो यहाँ पर देख सकते हो आपका फ़्लाइट कब का है, टाइमिंग क्या है, सारी चीज़ें यहाँ पर आपको दिख सकती है, सारा कुछ यहाँ पर दिख जाएगा। उसके बाद आपको सिंपली चेक इन पर क्लिक करना है। जैसे आप चेक इन पर क्लिक करोगे कुछ टर्म एंड कंडीशन है, उसको आपको एक्सेप्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू टू चेक इन पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर check in continue to check in पर क्लिक करोगे उसके बाद जो है आपके पास यहाँ पर इस तरह से कुछ ऑप्शन आ जाएंगे। तो यहाँ पर अगर आपने पहले ही कुछ सीट सेलेक्ट कर ली थी अपनी तो आप बहुत अच्छा है। अगर आपको उसमें कुछ चेंजेस करनी है तो वो यहाँ पर आप, अगर आपने पहले विंडो सीट नहीं लिया था तो यहाँ पर आप विंडो सीट भी चूज़ कर सकते हो। यहाँ पर आपको कुछ खाना पीना या कुछ और ऐड करना है अपने टिकट में तो वो यहाँ पर आपके पास सारे ऑप्शन हैं कि आप यहाँ पर सारा कुछ यहीं पर ऐड कर सकते हो। आपको क्या खाने में क्या चीज़ चाहिए यहाँ पर सारे ऑप्शन आ जाते हैं। यहाँ पर आप प्लस मेंबर चाहिए स्पाइस जेट का तो आप वो भी ले सकते हो, नहीं तो आप इसको छोड़ सकते हो। यहाँ पर आप अगर सीट अलग से दूसरा सेलेक्ट करना चाहते हो, आप चाहते हो कि आपकी कोई मनपसंद सीट है तो यहाँ पर पूरी फ़्लाइट की सीट की डिटेल आ जाएगी। यहाँ पर आपका जो टिकट बुकिंग होगा वो ग्रीन कलर का यहाँ पर दिख सकते हैं, मेरा बुकिंग था। अब हमें इसको चेंज करना है तो यहाँ पर मैं अपने हिसाब से कोई भी चेंज कर सकता हूँ। इसके लिए हमें अलग से चार्जेस देने पड़ सकते हैं। वो फ़्लाइट के रिकॉर्डिंग लगता है कि कितना चार्ज किसका लग सकता है। तो यहाँ पर अगर आप बिजनेस क्लास वगैरह पे जाते हो तो आपको कुछ ज़्यादा चार्ज देना पड़ेगा। लेकिन आप अगर ये सब नहीं चाहते हो, जो चाहते हो मेरा बुकिंग करते वक्त सीट था वही रहे, हमें कोई चेंजेस नहीं करना है, तो आप इसको स्किप कर सकते हो, इसको छोड़ सकते हो। तो यहाँ पर जो है मैं इसको छोड़ने वाला हूँ क्योंकि मेरा जो सीट है पहले से बुक है, मुझे इसमें कोई भी विंडो सीट या कुछ भी ऐसा नहीं चाहिए। मैंने पहले से जो सीट बुक कर रखी है मुझे वही सीट चाहिए। तो यहाँ पर हमने इसको छोड़ दिया है। अब हमें सिंपली यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है। तो यहाँ पर एक चीज़ को आपको और ध्यान रखना है, अगर आप खिड़की का सीट लेते हो और तो आपको कुछ ज़्यादा चार्जेस देने पड़ते हैं, और अगर आप बिजनेस क्लास वगैरह में जाते हो तो उससे और हैवी चार्ज देना पड़ता है। तो इस चीज़ का आपको हमेशा ध्यान रखना है कि फ़्लाइट में बुकिंग करते वक्त आप ज़्यादा से ज़्यादा पैसे बचाने की कोशिश करें। और अगर आप पहली बार जा रहे हैं तो विंडो सीट ज़रूर लें, वो बुकिंग करते वक्त आप चूज़ कर लीजिए, उस टाइम में आपको थोड़े चार्जेस कम लगता है। तो यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर जो है अभी अगर मैं विंडो सीट लेता हूँ तो मुझे सात सौ रुपये पड़ता है, और मैं इसको छोड़ने वाला हूँ क्योंकि मुझे नहीं लेना है। मेरा जो सीट है वो अच्छा सीट है, मैं कंफर्टेबल हूँ उस सीट से। तो यहाँ पर मैंने इसको छोड़ दिया है। अब हमें कुछ भी नहीं करना है। अब देखिए यहाँ पर जैसे मैंने कोई भी सीट सेलेक्ट नहीं की तो हमारा जो ये पैसे था वो अमाउंट हट गया। अब सिंपली हमें यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो जैसे यहाँ पर हम अपना नेक्स्ट पर क्लिक कर दें तो हमारा जो है कुछ इस तरह से जो है बोर्डिंग पास जनरेट हो रहा है। तो अब हमारा ये बोर्डिंग पास जनरेट हो हो गया है। यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर एक क्यूआर कोड दिया गया है और यहाँ पर मेरी फ़्लाइट की पूरी डिटेल दी गई है। यहाँ पर आप इसको लोड भी कर सकते हो और चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। ये आपके ईमेल आईडी पर भी मिल जाएगा। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद।